देवासे दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है जहां एक कलियों की पिता ने मासूम बेटियों पर धारदार चीजों से हमला कर दिया, बच्ची को बचाने में मा और सास भी घायल हो गई, सभी को इलाज के लिए इंदोर रेफर कर दिया गया है दिवास के खाते गाउं ठाना छेतर में नशे में दुद्ध पिता ने अपनी दो मासूम बेटियों और पत्नी सहीत सास पर धारदार वस्तु से हमला कर दिया, आरोपी पिता वारदात को अंजाम देने के बाद फरार हो गया, परिजनों ने सभी को साश की अस्पताल खाते ग गाउं पहुचाया जहां प्रात्मी कुपचार के बाद इंदौर रेफर कर दिया गया, डॉक्टर आशीश खान के अनुसार घाउं गहरे होने के कारण इंदौर रेफर किया गया है, घटना शनीवार देर रात की बताई जा रही है, फिलाल खाते गाउं पुलिस पूरे मा आप देख रहे हैं डखल न्यूर